नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive. आइए नजर डालते हैं आज की खास खबर पर। दोस्तों, इस समय हम मौजूद है वसई के एक बेहतरीन स्कूल आइजैक न्यूटन स्कूल में। यहाँ पर पिछले तीन दिनों से चार जनवरी, पाँच जनवरी, आज तीसरा दिन है छः जनवरी, यहाँ पर एक scienceexibition लगा हुआ है, जहाँ हम काफ़ी देर से विजिट कर रहे हैं। एक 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 डिपार्टमेंट में हम जा रहे हैं। हमने इससे अलग एक वीडियो भी लगाया, खबर भी लगाई, लेकिन यहाँ एक स्पेशल कुछ था, इसके लिए हमने ये अलग से खबर बनाई है। यहाँ आप देख सकते हो हमारे साथ एक जो यहाँ इस एग्जीबिशन बनाने वाले स्टूडेंट है, ये है, इन्होंने यहाँ काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया। तो इन्होंने पूरा अपना एक्सप्लेन किया है, वो आप आगे सुनेंगे वीडियो में, इंग्लिश में पूरा इनका एक्सप्लेनेशन है। मैं आपको एकदम काफ़ी कम शब्दों में बताना चाहूँगा कि किस तरह से साइंस हो या मैथ्स हो हमारी ज़िंदगी से जुड़ा हुआ है, उसका यहाँ इन्होंने नमूना दिया है। ये आ, पूरा का पूरा जो प्रकृति है उसमें गणित, जैसे हम अंक गणित गणित बोलते ही हैं अपनी बोली बोली चाली की भाषा में, तो वैसे ही गणित का और विज्ञान का क्या प्रभाव है। तो यहाँ इन्होंने एक ये प्रोजेक्ट बनाया है। ये प्रोजेक्ट है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को लेकर। हम कहीं जाते हैं, आजकल म्यूजिक हमारी ज़िंदगी में काफ़ी असर करता है, हर इंसान को म्यूजिक की आदत होती है और बड़े बड़े फंक्शंस में बड़े बड़े म्यूजिकल साउंड लोग इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कहीं पे ऐसा हुआ है कि जहाँ म्यूजिकल साउंड ले जाना, बड़े साउंड ले म्यूजिकल सिस्टम ले जाना अगर आसान नहीं है, तो वहाँ इस तरह से ये एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया गया है और सॉफ्टवेयर के थ्रू यहाँ इसमें एक सेंसर लगा हुआ है, एक चिप लगा हुआ है, जिसमें कुछ ये इस तरह के लगाए हुए, इनको टच करते ही वो सेंसर उसका, ये आप आवाज़ सुन सकते हैं, इस तरह से आवाज़ वो साउंड निकालता है। तो उसका अलग अलग पूरा इन्होंने डायग्राम बनाया है, इन्होंने खूबसूरती से उसको पूरा बताया है। उसके साथ ही साथ यहाँ मैथ्स मैथ्स में इन्होंने खास फिबोनाची सीक्वेंस जो है उसके बारे में बताया। हमें आज से पहले इसका मालूम नहीं था, लेकिन आज हमें यह नई चीज़ जानने को मिली और हम चाहते हैं कि आप भी जानें। तो फिबोनाची सीक्वेंस जो है वो क्या कहती है कि अंक गणित में वन प्लस वन, एक के और एक और एक दो होता है, जैसे एक और दो तीन होता है। तो जो फिबोनाची उन्होंने जो सीक्वेंस दिया है उसमें उन्होंने बताया कि एक एक, उसके बाद दो तीन पाँच आठ, तो इनका असर नेचर पर कैसा है। अभी मैडम ने भी बताया, वो आप आगे सुनेंगे, लेकिन मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि जैसे कई फ्लावर्स है, फूल है, तो उसमें तीन पत्ती होगी या पाँच होगी या आठ होगी या तेरह होगी, इस तरह से सीक्वेंस में फिबोनाची सीक्वेंस में है। साथ ही साथ म्यूजिक सिस्टम, म्यूजिक सिस्टम में भी, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में भी वही फिबोनाची जो फार्मूला अगर इम्प्लीमेंट करते हैं तो कुछ अलग साउंड निकलता है, वो उन्होंने डेमो करके दिखाया, आप वीडियो में जरूर देखिए। तो काफ़ी अच्छा ये प्रोजेक्ट है और हमें लगा कि इस सेक्शन को अलग करना चाहिए, तो हमने आप इसके लिए पूरा अलग से वीडियो बनाया है। दूसरा वीडियो भी हम इसके साथ में अटैच किया है, आप जरूर चैनल पे विजिट किए और वो वीडियो भी देखिए। आप इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट कीजिए, इन बच्चों का उत्साहवर्धन कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद। इसमें क्या नया है, कुछ खास है?
यहाँ पे हमारे पास साइंस प्रोजेक्ट भी है और मैथ्स प्रोजेक्ट भी है। अगर आप साइंस प्रोजेक्ट देखें तो हमने एक सॉफ्टवेयर बनाया है। हैवी इंस्ट्रूमेंट्स हम हर जगह पे नहीं कैरी कर सकते, तो एक सॉफ्टवेयर है जहाँ पे टैग्स है। टैग्स वो सेंसर साउंड करके लेता है और उस साउंड हमारे लैपटॉप से प्रोड्यूस होता है। और यहाँ पे मैथ्स का प्रोजेक्ट है। यहाँ पे हम बताना चाहते हैं कि मैथ्स जो है, we have Fibonacci sequence in maths, और ये फिबोनाची सीक्वेंस होता है one one two three five and so on. और अगर हम देखें तो फूलों की पंखुड़ियाँ आइदर तीन होती है, पाँच होती है, आठ होती है। फिर हमारे म्यूजिक के जो नोट्स होते हैं उसमें भी फिबोनाची सीक्वेंस आता है। So we have maths everywhere around us in our life.
मतलब ये जो आपने फिबोनाची सीक्वेंस बताया, इसमें इसको अगर एक्सप्लेन करेंगे तो वन प्लस वन टू होता है, उसके बाद में अगला sequence one plus two three.
Yes, correct. Next number होता है two, so one plus two होता है थ्री। नेक्स्ट नंबर होता है one plus three, sorry two plus three जो होता है फाइव। सो फिबोनाची ने हमें ये सीक्वेंस दिया है one one two three five and so on. और अगर हम फूलों की पंखुड़ियाँ देखें तो हमारे पास फूल होते हैं, तीन पंखुड़ियाँ होती है, कुछ की पाँच होती है, कुछ की आठ होती है। वैसे ही हमारा म्यूजिक है। अभी हमें वियान एक म्यूजिकल प्ले करके दिखाएंगे जहाँ पे वो फिबोनाची सीक्वेंस दिखाएंगे।
बेटा आपका नाम?
मेरा नाम वियान फर्नांडिस है।
हाँ, आपके पास में दो तरह के अलग अलग प्रोजेक्ट है, science और मैथ्स।
Yes sir, करेक्ट.
ये दोनों आप जरा डेमो करके बताइए कि कैसा होता है।
यस, तो ये मेरा साइंस प्रोजेक्ट है। It's an R F I D musical instrument. So the principle of this project is based on virtual MIDI technology, and this project has three main devices: the Arduino Nano, the R C five twenty-two R F I D module which reads ten kilohertz, and a digital audio workstation, that's F L Studio. So once the tag is read by the R F I D reader, it sends the data to the Arduino, which converts the tag data as and this MIDI command is sent to F L Studio and is played through the F P C Launchpad device. So this is how it works. In today's fast-paced world where it becomes difficult for people to carry their heavyweight instruments, this device allows them to make music on the go. And just as I used bells as an instrument, you can use other instruments such as pianos, guitars, and even sound effects such as thunder, rain, car sounds, and et cetera. Now I would like to move on to my maths projects, that's the Fibonacci sequence in music.
So the person who conceived the concept of Fibonacci is Leonardo da Pisa, and these numbers are made by adding the previous number to get the next number in the series. For example, one plus one equals two, one plus two equals three, and so on. ninety percent of the things that grow in nature are based on this sequence. For example, flowers mostly have five or eight petals and so on. Let me tell you all some amazing Fibonacci fun facts. If we square the Fibonacci numbers and add two consecutive squ-, squares, we will get a Fibonacci number. For example, one plus one square plus two square equals one plus four, which equals five, a Fibonacci number. And if we add the first few squares, that's one plus one plus four, it equals six. And nine to that, it gets fifteen. But surely these are not Fibonacci numbers. But still inside of them is Fibonacci. For six equals two times three, fifteen equals three times five, and so on. Let me show you this equation in the form of a diagram. If we draw a one square, then beside that another one square, below that a two square, next to that a three square, below that a five square, and at last an eight square. Now, what is the area of this rectangle? On one hand, it is the sum of the area of the squares inside the rectangle, and on the other hand, since it's a rectangle, its area equals its height into base, which equals eight into thirteen, equaling one hundred and four. And if we divide a Fibonacci number by the previous number in its series, it goes closer to the golden ratio. This golden ratio and Fibonacci sequence have inspired artists for many years. I would like to play a music piece that was sequenced using Fibonacci. So, this was Mozart's Symphony number twenty-five, commonly known as the Titan Watch theme. Its time signature is three eight, and even the pattern of the notes is based upon the Fibonacci sequence. And if we take an octave of the keyboard and divide it into two parts, it would give us two black keys on one side and three on the other side. Similarly, for white keys, three on one side and five on the other side. And if you took all the keys on one side or black versus white keys, we'd get the ratio five is to eight, and the total number of keys in a chromatic octave equals thirteen, a Fibonacci number. Thank you.
Madam आपका नाम?
Tabassum Surti.
Madam ये क्या सेक्शन है और इसमें क्या मैसेज है, इसमें क्या खास है?
So good afternoon first thing and welcome to Isaac Newton. ये पूरा सेक्शन है सोलर सिस्टम से related and it is regarding we have all together five hundred solar system in the Milky Way.
And this is one of the solar system which we have presented. And then we have explained you about each and every planet in detail. I'll give you one example about the Jupiter. Jupiter is one, please come here. Jupiter is one of the largest planet, and then it is so, so large that about one thousand three hundred Earth can be together in this Jupiter planet. So y-, this all information is collected by our teachers and students. There are many things which we don't know in our day-to-day life, but according to this project, and if you see all the banners over here and everything, you'll get each and information in detail, which we don't have it.
इसको बनाया किसने? बच्चों ने बनाया कि
This is teachers' project, sir. Teachers have made it. Okay.
ये टीचर्स ने बनाया है तो स्टूडेंट्स के लिए अ, किस तरह से मोटिवेट किया करते हो या स्टूडेंट को इसमें साथ में लिया गया है?
Students have also helped us in every way, sir, by making it. It's not only teachers, it is teachers' ideas. This project is all about teachers' hard work, but students have also helped us in searching out many things.
बेटा आपका नाम क्या है?
Uh, my name is Jainam Rahul Saraiya and I am from class ninth.
कौन से स्टैंडर्ड में पढ़ते हो? हाँ, आपने क्या मॉडल बनाया है, इसके पीछे आपका थॉट क्या है और मैसेज क्या है?
So I have made a quantum computer. So quantum computer is based on the science of quantum physics. Uh, ये क्वांटम कंप्यूटर दस हज़ार साल का काम सिर्फ चार मिनटों में कर सकता है। तो मेरा पीछे इसका बनाने का मकसद ये है कि ये हमारे जो देश है उसकी प्रगति में बहुत ज़्यादा काम आ सकता है, इसी के लिए।
Thank you.
Welcome.
SaifNewsLive को आर्थिक रूप से मदद करने के लिए स्क्रीन पर दिखाई दे रहे गूगल पे बार कोड को स्कैन करें और हमें आर्थिक रूप से मजबूत करें। धन्यवाद। हमारे चैनल SaifNewsLive पर अपने व्यापार और सेवा से संबंधित विज्ञापन प्रसारण हेतु दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें।